आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friends, question यहाँ पर है कि the differential coefficient of a sine inverse x with respect to sine inverse x. कहने का मतलब क्या है कि अगर ये एफ एक्स है, सॉरी ये एफ एक्स है और ये जी एक्स है, तो विद रिस्पेक्ट टू इसके कहने का मतलब क्या होता है, हमको निकालना है f dash x divided by g dash x, ये वैल्यू हमको निकालनी है, ठीक है। तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, ए साइन इनवर्स एक्स को सबसे पहले मैं डिफरेंशिएट करता हूँ, यानी कि हमारा जो एफ एक्स है वो हमको क्या दे रखा है, ए साइन इनवर्स एक्स। तो इसको सॉरी ए की पावर, ये ए की पावर में है, मैं क्या करता हूँ लॉग ले लेता हूँ दोनों तरफ, log of f x is equal to, यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स नीचे आ जाएगा, लॉग ऑफ ए बन जाएगा, ठीक है। अब इसको मेरे को क्या करना है, डिफरेंशिएट कर देता हूँ दोनों साइड, डिफरेंशिएट करूँगा, यहाँ पर बन जाएगा वन अपॉन एफ एक्स और एफ डैश एक्स। क्यों? क्योंकि सबसे पहले इसको एक एंटिटी माना, तो ये अगर v था तो लॉग v का डिफरेंशिएशन होता है वन बाई वी, तो वन बाई वी लिख दिया, यानी कि वन बाई एफ एक्स लिख दिया, और ये हो जाएगा f dash x is equal to sine inverse x, यानी कि log a sine inverse x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, one upon root of one minus x square, ठीक है। तो ये हो जाता है। अब आगे क्या करना है, आगे हमको ये लिखना है कि f dash x is equal to, f dash x है क्या, log of a f x, f x है ए की power sine inverse x divided by root of one minus x square, ये हम देख लेते हैं। अब जी एक्स क्या दे रखा है मेरे को, जी एक्स दिया हुआ है sine inverse x, g dash x क्या आ जाएगा, जी डैश एक्स आ जाएगा, ये लॉग ए अलग है, जी डैश एक्स आ जाएगा one upon root of one minus x square. तो अब फाइनली अगर मैं इसको करता हूँ f dash x by g dash x, that will be equal to log of a into a sine inverse x divided by root of one minus x square divided by one upon root of one minus x square. ये और ये कैंसिल। अब ये क्या बन जाता है, log of a, a की power sine inverse x. Differential coefficient मतलब, differential coefficient कहने का मतलब होता है कि इसके साथ जो टर्म लगा हुआ है, तो यहाँ पर differential coefficient अपना क्या हो जाएगा, लॉग ए हो जाएगा, और जो हमारा डिफरेंशिएशन आएगा यानी कि विद रिस्पेक्ट टू इट, वो ये पूरा डिफरेंशिएशन हमारा बन जाएगा। Thank you so much for watching the video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।